ओके then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूँ CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका इस नए सेशन में जहाँ पे अपन लोग स्टार्ट करने वाले हैं ये बहुत ही interesting subject cost and management accounting, costing. ये सारा आप लोगों को जो नाम देना है इसको दे दो यार। And yes, let the game begin. So I hope आप लोगों को मेरा ऑडियो और वीडियो एकदम परफेक्टली आ रहा होगा। मैं अपने बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। Myself CA CS Sankalp Kanstiya and I am into teaching this subject of costing and financial management for more than one decade. जी हाँ, एक दस साल के ऊपर हो गया है मुझे ये सब्जेक्ट पढ़ाते हुए, तो आप ऐसा बोल सकते हो कि ये मेरे डीएनए में, मेरे खून में बसा हुआ है। एंड आई एम श्योर कि आप लोगों को भी बस वही लेवल पे लेके जाऊँगा। एंड, uh, एक आइडिया दे दूँ आपको। So by profession I am a chartered accountant, I am a company secretary, I have worked with college wise. मैंने बॉम्बे में, uh, अपना, कॉलेज uh, कंप्लीट किया था from Narsee Monjee college, one of the best colleges of Mumbai. And then CA बनने के बाद मैंने ज्वाइन किया JP Morgan financial services, world की सबसे बड़ी financial services providing company. And वहाँ पे ही मैंने प्रैक्टिकली सीखा कैसे management accounting, cost accounting, financial management apply होता है। एंड फिर बाद में the passion of teaching took me over. So उधर मैंने काम किया अप्रोक्सीमेटली फोर टू फाइव इयर्स। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, बट मुझे पढ़ाने का बहुत शौक था। सो आई वाज लाइक यार चलो बाकी सब चीजें साइड पे, एक पढ़ाने का जो एक पैशन है उसको पूरा करते हैं यार। कल उठ के अफसोस नहीं होना चाहिए कि जो चीज पसंद थी वो नहीं की, क्या बोलते हो, राइट? बस उसी एक, वो गाना है ना, आँखों में सपने लिए घर से हम चल तो दिए, जाने ये राहें अब ले जाएँगी कहाँ। बस यही एक फोकस के साथ मैंने, अ, स्टार्ट किया अपना टीचिंग जर्नी। एंड बस उस दिन से पीछे मुड़ के नहीं देखा। Just love teaching and I am sure आप लोगों को भी अब मजा आएगा इस पूरी जर्नी में, ठीक है। तो that's, that's about me. So JP Morgan में काम करने के बाद फिर मैंने कोचिंग चालू किया। जब मैंने कोचिंग स्टार्ट किया तब फेस टू फेस कोचिंग का था, तभी ऑनलाइन कोचिंग का ऐसा कुछ जमाना था ही नहीं। फिर धीरे धीरे धीरे, अ, इनोवेशन केम, ऑनलाइन आ गए, यूट्यूब आ गया, एंड ऑब्वियसली देन फिर ट्रांजिशन होता गया। और अभी तो पूरा ऐसा है कि एक्सक्लूसिवली, अ, लाइव एट होम, या जिसको अपन लोग बोलते हैं कि ऑनलाइन, अ, कोचिंग पे ही the whole system is. So that's about me. And अब मैं आप लोगों की तरफ से एक, अ, बोलते हैं ना प्रॉमिस चाहता हूँ। आप लोग प्लीज मुझे ये प्रॉमिस करना। मैं क्यों बोल रहा हूँ ये प्रॉमिस करने को, बिकॉज बोलते हैं ना एक मैनिफेस्टेशन है ये अपना। What is the manifestation? Your manifestation is I am going to score 90 plus marks in CA Inter costing exams. ये तुम लोगों को मुझे व्हाट्सएप करना है on my number nine eight one nine two zero one four seven three. But साथ में अपना नेम और लोकेशन भी भेजना। बस ऐसे ही लिख दोगे तो मुझे कैसे पता चलेगा कौन भेज रहा है। सो, आपको खाली इतना साथ में लिखना है कि आपका नाम क्या है और आप कहाँ से हैं। ये चीज एक आप लोग मुझे खाली भेज देना, so that all of us are confident enough that yes. Plus आप लोग का नाम एंड लोकेशन मेरे पास रहेगा, सो दैट कभी फ्यूचर में आप लोग डाउट पूछते हो तो मैं इमीडिएटली उस पर रिप्लाई कर दूँगा, because I know that okay these are my students and definitely I should reply to them on immediate basis. ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी तुम लोगों को मैंने दे दिया है, तो उससे कभी भी फ्यूचर में तुम लोगों को डाउट्स आता है तो वो भी तुम लोग मेरे साथ डिस्कस कर सकते हो। अब तुम हो सीए इंटरमीडिएट के नन्हे मुन्ने प्यारे से बच्चे जो फाउंडेशन एग्जाम क्लियर करके आए हैं। अब हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट्स हैं जो एक अटेम्प्ट दे देते हैं फिर बाद में ये लेक्चर लेते हैं, कुछ स्टूडेंट्स हैं जो एकदम फ्रेश होते हैं, कुछ स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ते हैं थोड़ा उनको नहीं समझ में आता है देन दे लेक्चर लेते हैं। So we have wide variety of students. मैं आपको हमेशा ऐसे ही पढ़ाऊँगा एज इफ आप लोग एकदम बेसिक से कोई भी चीज को समझ रहे हैं, एंड आप लोग डाउट्स भी मुझे ऐसे ही पूछना एज इफ आप लोगों को एकदम कुछ भी नहीं आता है, एकदम मतलब, आ, बोलते हैं ना खुली किताब, प्लेन कोरा कागज मुझे भरना है। सो, मैं तुम लोगों को बता देता हूँ कि भाई आपको जब फाउंडेशन थे तब चार पेपर थे, चारों एग्जाम को क्लियर करना था, बात खत्म। यहाँ पे सीए इंटरमीडिएट में अब आपके पास होते हैं दो ग्रुप। हो सकता है आपको ये चीज पता हो, बट फिर भी एज आई टोल्ड यू कुछ बेसिक चीजों का, अ, आइडिया देना ये मेरा फर्ज है, and that I will give you for sure. So इसमें दो ग्रुप होते हैं, एक ग्रुप होता है group one and the other is called as group two. Group one में एज यू वुड नो तीन एग्जाम्स होते हैं, एक होता है एडवांस अकाउंट्स, दूसरा होता है लॉ एंड तीसरा होता है टैक्स, जिसके अंदर मेरा डीटी प्लस आईडीटी आ जाता है। ठीक है, आई नो हो सकता है आपने ग्रुप वन दिया और फिर आप क्लास ले रहे हो तो आप बोलोगे सर ये तो इतना सा तो हमको भी पता है, कोई बात नहीं वापस से सुन लो। हो सकता है हमारे कुछ भाई बहन हो जिनकी जिनको ये आइडिया ही ना हो, so let's let's, uh, help them also guys, right? Okay, group two में आ जाता है अपना paper four and that is costing, cost and management accounting है। Then comes your audit and then fifty fifty marks का आ जाता है FM financial management and SM strategic management. Alright guys, अब अपना जो पासिंग है उसका क्या सीन है, तो ये पहले तो अपने को पूरा सब्जेक्ट का आइडिया आ गया भाई सीए इंटरमीडिएट में अपने को ये सारी चीजें पढ़नी है।
अब अपना जो पासिंग क्राइटेरिया है, ग्रुप वन दे रहे हो आप, हो सकता है कोई लोग खाली ग्रुप टू दे रहे हैं, हो सकता है कोई लोग दोनों group one and group two दे रहे हैं, तो आपका पासिंग क्राइटेरिया है forty in each subject, am I right? तो एक एक सब्जेक्ट में आपको मिनिमम फोर्टी तो चाहिए, दुनिया ऊपर की नीचे हो जाए, अगर एक सब्जेक्ट में भी चालीस के नीचे आया ना, तब तक आप इंटरमीडिएट पूरी तरह से क्लियर नहीं कर पाओगे, ठीक है। हाँ, हो सकता है किसी में एग्जेम्पशन आ जाए, किसी में ज्यादा मार्क्स आ जाए, तो एक ही पेपर देना पड़ेगा, वो सब परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में भी डिस्कस करूंगा। बट भाई कुछ भी हो जाए, हर सब्जेक्ट में यार फोर्टी तो लाना ही लाना है, उसमें कोई दो राय नहीं है। और दूसरा है fifty in aggregate, fifty in aggregate, so total मिला के फिर फिफ्टी मार्क्स होना चाहिए। आओ अब देखते हैं how much do you know about this. तो देखो फिफ्टी का एग्रीगेट मिनिमम फोर्टी। आप मुझे बताओ, मैं आपको एक सिचुएशन देता हूं, ठीक है, एक एग्जांपल देता हूं, सिचुएशन देता हूं, मुझे बताओ क्या सीन है। समझो अकाउंट्स में मेरे को फोर्टी फाइव आया, समझो लॉ में मुझे फिफ्टी फाइव आया। चलो मैं, मैं, मैं एक काम करता हूं, इसको अगले पेज पे बना दूं, है ना। मुझे खाली एक बेसिक हेल्प बता देना। अकाउंट्स, ठीक है, law, tax, cost, audit, FM, SM. मुझे बताओ, समझो अकाउंट्स में मेरे को फोर्टी फाइव आया, लॉ में मेरे को फिफ्टी फाइव आया एंड टैक्स में मेरे को थर्टी फाइव आया, ठीक है। तो मेरे को बताओ ग्रुप वन का मेरा टोटल कितना हुआ, ग्रुप वन का मेरा टोटल कितना हुआ, बताओ बताओ, बोलो बोलो, चल चल। कहना से ग्रुप वन का टोटल हुआ सर नाइनटी, हंड्रेड, वन थर्टी फाइव। आप मेरे को बताओ कि आप ग्रुप वन में पास हो क्या? तो ये दो क्राइटेरिया देखने का। फोर्टी इन ईच सब्जेक्ट है क्या? The answer is no. आपको टैक्स में फोर्टी नहीं है तो यहां पे हो गए आप फेल, तो पूरा ग्रुप तो पास नहीं हुए हो, नहीं हुए हो। ओ ओ, क्या आप अब अकाउंट्स और लॉ भी आपको वापस देना पड़ेगा क्या? The answer is yes, because अब you will be considered as unsuccessful. Fail word नहीं लिखते अपन, यूज करते हैं वर्ड अनसक्सेसफुल, सो वैसा है। समझो यही टाइम पे, यही टाइम पे आप लोग ने ग्रुप टू भी दिया, ग्रुप टू में आया fifty eight, fifty seven, thirty eight, total हो गया वन फिफ्टी थ्री। आप मेरे को बताओ पास हो गया? आप बोलोगे नहीं सर, यहां पे भी अपन लोग पास नहीं हो पाए, तो अपन एग्रीगेट ही सर नहीं कर पाए, सॉरी इंडिविजुअल सब्जेक्ट में भी पास नहीं हो पाए और शायद एग्रीगेट भी नहीं हुआ। यहां पे एटलीस्ट मेरा एग्रीगेट हुआ है, तुम लोग नोट करो, एग्रीगेट मतलब फिफ्टी इन एग्रीगेट, मतलब एवरेज, इसको बोलेंगे एवरेज। एवरेज एटलीस्ट मेरा फिफ्टी है क्या? तीनों सब्जेक्ट मिला के फिफ्टी इंटू थ्री वन फिफ्टी होता है, वन फिफ्टी थ्री है, तो हाँ मेरा तीनों सब्जेक्ट मिला के एग्रीगेट फिफ्टी मार्क्स है, तो उसका टेंशन नहीं है। बट यहां पे अगर मैं देखता हूं तो इंडिविजुअल लेवल पे एफ एम एस एम में मैं फेल हो चुका हूं।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अब सेकेंड सिचुएशन लेते हैं, ये थोड़ी अपना रियल वो है। अब सेकेंड सिचुएशन ना, समझो एडवांस अकाउंट्स में आया 55, लॉ में आया 55, टैक्स में आया 50, ग्रुप 2 में आया 48, 32 एंड 56। और बोलो टोटल कितना होता है यहाँ पे? यहाँ पे टोटल होता है 160, यहाँ पे टोटल होता है 160 एंड यहाँ पे टोटल होता है 136। बताइए कौन सा पास कौन सा fail? Can I से ग्रुप 1 पास क्योंकि सब में 40 है, 40 के ऊपर है, यस। एग्रीगेट मतलब टोटल 150 के ऊपर है, यस। तो फिर आप हो जाते हैं पास, बहुत बहुत बधाई हो। एंड ये वाले सिचुएशन में आपको एक में 32 के कम है तो आप हो जाते हैं FAIL फेल, आपको वापस से देना पड़ेगा। ओ ओ यस, समझे? और एक सिचुएशन लेते हैं, ठीक है, और एक सिचुएशन लेते हैं ग्रुप 1। ए मेरे को एक बात बताओ, वैसे तुम लोगों को ये सब चीजें जो मैं बता रहा हूँ वो पता है क्या? आई एम श्योर पता ही होगी, बट सर फिर भी क्यों बता रहे हो? मैंने बोला ना थोड़ा कुछ चीजें हैं यार जो मुझे लगता है कि मुझे बतानी चाहिए। 55, 55 एंड से ले लो टैक्स में 55, अब ये तो एकदम इजी हो गया, ये मेरा टोटल हो गया 165। अब आपने साथ में ग्रुप 2 भी दिया था, आपको ग्रुप 2 के कॉस्ट में आया 48, आपको ऑडिट में से आया 40, हश जस्ट बच गए, एंड आपको एफ एम एस एम में आया 56। अब इसका टोटल कितना हो रहा है? 48 plus 40 plus 56 and this works out to 144। तो अब, अब, अब अगर आप लोग नोट करोगे तो ये एग्रीगेट हो गया है, यस, इसमें 40 वाला भी क्राइटेरिया हो गया। ये अगर आप लोग देखोगे तो इंडिविजुअली ग्रुप वाइज पे एग्रीगेट नहीं हुआ है, बट 40 वाला हो गया है। बट अगर आपने दोनों ग्रुप साथ में दिए then there is something called as a set off, मतलब आपका टोटल ऐड हो जाएगा। सो ये है 165 प्लस 144, टोटल हो जाता है 309। तो मैं बोल सकता हूं कि अगर आपका ये 309 आया है देन इन दैट केस छह सब्जेक्ट का, छह सब्जेक्ट का 50 मार्क्स अगर अपन लेते हैं तो कितना होना चाहिए? 30 मार्क्स होना चाहिए अपने, अ, 300 होना चाहिए अपने को, 309 है। इसको बोलते हैं पास इन सेट ऑफ, मतलब पास हो गए बेसिकली, सेट ऑफ पे हो या किससे भी हो अपने को तो पास होने से मतलब है ना। यूजुअली ऐसा बोलते हैं कि ग्रुप 1 ग्रुप 2 देने का फायदा ये एक आपको मिल जाता है। अगेन जस्ट एक आइडिया देते जा रहा हूं मैं आप लोगों को। एक लास्ट और एक मेरे को एक सिचुएशन बता देने दो एंड, uh, देन फिर मैं फाइनली सीएमए की तरफ, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग की तरफ आगे अपना रुख ले जाऊंगा। यहां पे भी है ग्रुप 1, यहां पे भी है ग्रुप 2।
इधर है एडवांस अकाउंट्स, लॉ, टैक्स। ऐसा सोचो इसमें आया 55, 55 और 55, तो टेंशन ही नहीं है, ये तो 165 कुछ भी हो जाए ये ग्रुप तो मैं पास ही हो गया हूँ। समझो साथ में आप लोग ने दिया दूसरा ग्रुप, इसका टोटल 65 आया, ऑडिट में है 35, एफ एम एस एम में है 45, टोटल अगर करते हो तो आता है आपका 70, 130, 145, ये टोटल आ जाता है आपका 145, टोटल 310। अब आइडियली आप लोग देखोगे तो 310 मतलब मोर देन 300 तो पास हो जाना चाहिए। बट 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 अगर आपका एक सब्जेक्ट में भी 40 के नीचे है ना तो आप दोनों ग्रुप पास नहीं हो। तो ये वाला ग्रुप आप पास नहीं हो क्योंकि अभी ये वाला ऑडिट तो आपको वापस देना पड़ेगा। बट आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज है, इस सिचुएशन में आप देखो क्या होगा, ग्रुप 1 आप लोग पूरा पास हो, ग्रुप 2 में ऑब्वियसली आपको ऑडिट और एफएमएसएम देना पड़ेगा, बट कॉस्टिंग में आपको एग्जेम्पशन है। कॉन्ग्रेचुलेशंस। सो कॉस्टिंग में यू आर एग्जेम्प्ट। समझ में आया? ऑडिट और एफएमएसएम आपको रीअपियर करना पड़ेगा। ऑडिट, एफएमएसएम, करेक्ट, ये आपको रीअपियर करना पड़ेगा। समझ में आ गया? एक बेसिक जो होता है, जो है वो है, that's how it works. So अब वी नो दैट कुछ भी हो जाए मिनिमम अपने को 50 मार्क्स का एक एग्रीगेट लाना है, 40 मार्क्स हर सब्जेक्ट में होना चाहिए, तभी we will be able to clear. But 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 अपने तो फर्स्ट सेशन में ही अपन लोग ने तो फर्स्ट पार्ट में ही लिख दिया सर कुछ भी हो जाए 90 प्लस मार्क्स लाके दिखाएँगे, and that's what we will do, and you are right. ये अगर अपन लोग ने कर दिया तो मजा आ जाएगा, तो मजा आ जाएगा, है कि नहीं? चलो अब आ जाते हैं अपन लोग फाइनली अपने पेपर के ऊपर, और पेपर का नाम मैं तो बोलता हूँ इसको कॉस्टिंग, बाकी कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग बोलते हैं कुछ लोग, सीएमए कुछ लोग बोलते हैं, व्हाटएवर इट इज। अब मैं आपको बता दूँ ये सब्जेक्ट पढ़ने के लिए आपको मैं देने वाला हूँ दो बुक। एक मेरी बुक है ऑप्टिमाइज्ड और दूसरी मेरी बुक है Magic बुक। ये दोनों बुक आप लोगों को मिलने वाली है। And once you study from this book through, इसके बाद आपको एक वर्ड पढ़ने की जरूरत नहीं है, खाली ये बुक को बराबर से पढ़ के जाओ। ये जो आपका सपना है ना 90 plus marks in CA Inter costing, yes, ये सपना आपका पूरा होगा, फॉर श्योर पूरा होगा। सो आओ देखते हैं क्या सिचुएशन है। सो कॉस्टिंग अपने को पढ़ना है ऑप्टिमाइज्ड बुक से। तो यहाँ पे देखो क्या क्या आता है। ये अपन लोग पढ़ने वाले हैं इस बुक में बाय डिफॉल्ट क्या क्या चीजें इंक्लूडेड होगी। एक आपका आईसीएआई का मॉड्यूल, आईसीएआई मतलब institute of chartered accountants of India का जो ICAI dot O R G है उसके ऊपर जो मॉड्यूल है वो सारा का सारा कवर होगा। फिर RTP which is also called as revision test paper. Sir ये क्या होता है? तो सुनो, आपके रिस्पेक्टिव एग्जाम के पहले सीए इंस्टीट्यूट, सीएमए इंस्टीट्यूट, ये लोग कुछ एक पेपर निकालते हैं जिसको बोलते हैं आरटीपी। इस आरटीपी में कुछ एडिशनल क्वेश्चंस आते हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये भी अपनी बुक में बाय डिफॉल्ट कवर्ड है। जी हाँ। फिर बाद में आ जाता है एमटीपी, इसको बोलते हैं मॉक टेस्ट पेपर, इसको बोलते हैं मॉक टेस्ट पेपर। फिर बाद में आ जाता है पास्ट पेपर्स, और फिर बाद में आ जाता है आपका ओल्ड प्रैक्टिस मैनुअल, उसमें से भी मैंने कुछ सम्स लिए हुए हैं। सो इन शॉर्ट क्यों बता रहा हूं मैं आप लोगों को ये, अगर अपन लोग ने इतना प्रॉपरली कर लिया देन इन दैट केस हो गया। ये optimised is your detailed book and magic book आपके एग्जाम के लिए एक समरी बुक मैंने बना के दे दी है, ताकि एग्जाम के दिन भी आप लोगों को क्या करना है ना वो पहले से ही आपको पता रहे। सो ये सब सिस्टमैटिकली मैंने एक एक चीज इंक्लूड कर ली है, सारे क्वेश्चन एंड आंसर्स, थ्योरी, जो भी चीज है वो सारी चीजें इधर इंक्लूडेड है। Magic book जो मेरी समरी बुक है उसको भी मैंने एकदम अच्छी तरह से प्रॉपरली समराइज कर लिया है। So now you know that okay, ये सारी चीज अगर मैंने प्रॉपरली मैनेज कर ली and then I am fit for giving the examinations in the best manner possible. ठीक है, ये बुक के अंदर क्या क्या होगा जैसे जैसे अपन लोग करते जाएंगे we will keep on watching and definitely it will be worth it, right. अच्छा, अब क्या क्या है इस बुक में मैं आप लोगों को बता देता हूं कि आपको एक मोटिवेशन कोट मिलेगा, थोड़ा ट्रेंड एनालिसिस मिलेगा, एक स्टडी मेंटोर मिलेगा आपको यहाँ पे। ये स्टडी मेंटोर बहुत इंपॉर्टेंट चीज है भाई। स्टडी मेंटोर मतलब क्या होता है, ये अपना जैसे जैसे कॉन्सेप्ट क्वेश्चन एंड आंसर होते जाएगा आपको खुद से, ये देखो ये आपको सेल्फली करना है, आपको खुद से ये चीजों को टिक करते जाना है। जैसे जैसे आपका सारा काम, जैसे जैसे से फॉर एग्जांपल मेरा क्वेश्चन थ्री हो गया क्लास में तो आप यहाँ पे टिक कर देना, क्वेश्चन फोर क्वेश्चन फाइव हो गया आप लोग यहाँ पे टिक कर देना, हो गया। तो आपको भी पता रहेगा कि भाई चलो ये सारी चीजें मेरी कंप्लीट हो गई है, अब कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब इसको जब आप रिवाइज करोगे तो वापस से एक टिक कर देना, वापस से जब आप रिवाइज करोगे वापस से एक टिक कर देना। जितना ज्यादा टिक्स उतना आपका बेटर पढ़ के हुआ रहेगा, उतना ज्यादा बार पढ़ के हुआ रहेगा, and that's what eventually you want. Am I right? So That is your study mentor. Plus हम लोग ने इतने सारे, अ, सब प्रीव्यूज डाला है, ठीक है। तो ये देखो हर एक चैप्टर के पहले एक प्रीव्यू होगा जिससे आपको पूरा एक आइडिया आ जाएगा चैप्टर का क्या है। एंड देन फिर, अ, the theory is there, formulas है, कॉन्सेप्ट्स है, ये देखो कॉन्सेप्ट्स है, सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स जहां जहां पे जरूरत है हम लोग ने पिक्टोरियली यूज किया है। फॉर्मूला शीट्स है, ये देखो ये पूरा एक फॉर्मूला शीट है काइंड ऑफ COST SHEET का, right. Practical question and answers है फिर बाद में, सो एवरीथिंग इज देयर। फिर समरी भी दिया हुआ है। सो, uh, एंड में, चैप्टर के एंड में अगर आप लोग नोट करोगे तो ये देखो क्या दिख रहा है आपको, करेक्ट, चैप्टर समरी। तो चैप्टर समरी भी है। Everything as is a part of this book, कुछ आपको और अलग से करने की जरूरत नहीं है। ये मेनली कहने का मतलब है, बिकॉज क्या होता है पता है क्या, at intermediate and final level students थोड़ा डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, दस लोगों से मिलता है, दस चीजें सुनता है, तो उसको लगता है अरे मैं ये भी कर लूं, वो भी कर लूं, ऐसा भी कर लूं, but that's not practically possible. Stick to one thing and do it एकदम परफेक्टली, कभी लाइफ में प्रॉब्लम नहीं आएगा। स्टिक टू वन थिंग, बस ये, ये करना है मुझे, ये एकदम परफेक्टली करना है, खत्म, टेंशन ही नहीं फिर बाद में आपको लाइफ में, राइट। सो इसके लिए मैं आपको खाली ये क्यों बता रहा हूं, सो दैट आप कभी डिस्ट्रैक्ट ना हो। आपको पता है दैट यस यार मेरा जो ऑप्टिमाइज्ड बुक है वो अगर मैंने कर लिया तो उसके बाद मेरे को और कुछ करने की जरूरत नहीं है। That is the confidence that you should have in the book. और इसके लिए मैं ये सब चीजें आप लोगों को बता रहा हूं, मतलब ये बुक में आपको सब मिलेगा। मोटिवेशन चाहिए, इसकी भी जरूरत लगेगी आपको, ये लो, ये भी मिलेगा। एक ट्रेंड चाहिए, कौन सा एग्जाम में क्या आया है, मिलेगा। स्टडी मेंटर जैसे मैंने आपको बताया, जो आपको बताएगा कि भाई ओवरऑल सब्जेक्ट में, देखो स्टडी मेंटर से ये भी पता चलता है अपने को कि भाई ओवरऑल ये जो सब्जेक्ट है उसमें क्या-क्या अपना पोर्शन है, ये भी अपने को एक, एक ओवरव्यू आ जाता है। बिकॉज क्या होता है पता है, एक चैप्टर कर रहे हो अपन, एंड तक करते गए करते गए करते गए, फिर बाद में भूल जाता है ये चैप्टर में क्या क्या था। तो यहाँ पे एक बर्ड्स आई व्यू मिल जाता है, हाँ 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 ये चैप्टर में prime cost, factory cost, cost of goods sold, cost of production, ये वाली सारी चीजें थी, समझे वैसा। तो स्टडी मेंटर है। फिर बाद में मैं आपको दे दूंगा यहाँ पे प्रीव्यू, ठीक है। फिर सारा का सारा थ्योरी है, फॉर्मूला है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन एंड आंसर्स है, सारी चीजें हैं यहाँ पे। ओके, फिर बाद में समरी है, सब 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 आपका यहाँ पे इंक्लूडेड है। ऑलराइट गाइस, ओके, एमसीक्यूज है, एमसीक्यूज तो प्लस अपन लोग जैसे जैसे मैं तुम लोग को पढ़ाते जाऊंगा क्लास में इंक्लूड करते जाऊंगा, एंड वो भी अपना एकदम आराम से स्मूथली हो जाएगा। Got it, done. So that's how it works. Sir magic book के बारे में बताओ ना। देखो Magic book यही सब का एक समरी, समराइज्ड वर्जन है जो एग्जाम के लिए काम का है। Magic book क्या है, एक बेसिकली समरी वर्जन है आपके ऑप्टिमाइज्ड का। ये मेनली अपन लोग कब यूज करेंगे, एग्जाम के 1.5 डेज के लिए, क्योंकि तब पूरा का पूरा ऑप्टिमाइज्ड पढ़ना यू नो प्रैक्टिकली फीजिबल नहीं होगा।
यही Magic book का आप लोगों को मैं रिवीजन वीडियोस भी दूंगा यूट्यूब के ऊपर। जी हाँ, सो रिवीजन वीडियोस भी मिल जाएगा आप लोगों को यूट्यूब के ऊपर। So you are then rest assured कि चलो भाई अब अपन सिक्योर्ड है अपनी तरफ से कि भाई पूरा बुक भी बराबर से कर लिया, इसी बुक के बेसिस पे समरी बनाए और इसी बेसिस के बुक पे सर का रिवीजन वीडियोस आएगा। दो तीन बार रिवीजन वीडियो सुन लोगे, आपको पूरा चैप्टर जिंदगी भर याद रहेगा, फिर आपको और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। हमारा एक telegram channel है, उसका लिंक मैं भेज दूंगा और मेरा व्हाट्सएप नंबर भी तुम लोग को मैंने ऑलरेडी शेयर कर दिया है, फिर भी वापस यहाँ पे लिख देता हूं। कभी लाइफ में आपको डाउट आए या कुछ भी पूछना हो, you can always get in touch with you. Nine eight one nine two zero one four seven three. Okay guys, done. अब आ जाते हैं इस सब्जेक्ट के ऊपर। अब तक तो मैंने खाली ओवरव्यू दिया है, स्टार्टिंग फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स थोड़ा मेरे बारे में बताया, थोड़ा बुक के बारे में बताया जिसको आप लोग इतना यूज करने वाले हो। देखो बुक के बारे में इसलिए बताया because book is going to be your best friend. देखो भाई मैं तो आज पढ़ा के चले जाऊंगा, ठीक है, आप लोग थोड़ा बहुत मेरा रिवीजन वीडियोस भी सुन लोगे, बट इवेंचुअली जो मैं पढ़ाया है वो खुद से प्रैक्टिस तो आपको ही करना पड़ेगा। तो प्रैक्टिस करने के लिए जो बुक है वो उसके ऊपर एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए, उसके ऊपर एक लगना चाहिए हाँ यार ये बुक से पढ़ने में मजा आएगा। That's where I have already, uh, uh, given you an idea about the same. अब आइडिया ले लेते हैं थोड़ा सा आप लोगों के सब्जेक्ट का। जी हाँ, तो ये सब्जेक्ट को इंस्टीट्यूट ने डिवाइड किया है दो पार्ट में। First part is called as module one and the second part is called as module two. Institute ही नहीं, मैं आपको बता दूं मैंने भी अपना सिलेबस इस हिसाब से ही डिवाइड किया है। तो आप लोगों के पास दो बुक आएगी, पार्ट वन जिसको वॉल्यूम वन बोल सकते हैं, part two which is your module two, volume two. Module one में जो आईसीएआई के मॉड्यूल वन में क्वेश्चंस है ना, आई मीन चैप्टर्स है ना, वही मेरे वन में है, तो आपको एकदम मैच टू मैच हो जाएगा। जो इंस्टीट्यूट के में वॉल्यूम टू में है ना, वही मेरे में वॉल्यूम टू में है। So you don't have to worry at all. So यहां पे देखो, पहला जो आपका चैप्टर है that is introduction to cost and management accounting. Introduction to cost and management accounting, ये है आपका फर्स्ट चैप्टर। फिर सेकेंड चैप्टर है आपका मटीरियल कॉस्टिंग। थर्ड चैप्टर, खाली अभी आप लोगों को आइडिया दे रहा हूं मैं चैप्टर्स का, फिर अपन लोग तो ऑब्वियसली एक एक चैप्टर को करने ही वाले। So that is where we will get all the knowledge of all chapters. फिर आ जाता है लेबर कॉस्टिंग, फिर है ओवरहेड्स कॉस्टिंग, फिर बाद में आता है एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग जिसको प्यार से एबीसी कहते हैं, फिर बाद में आता है कॉस्ट शीट, एंड लास्ट में आता है cost accounting system, right? And then we have module two. Module two में क्या क्या है? Unit and batch costing, Second job costing, फिर प्रोसेस कॉस्टिंग, फिर there is something called as joint and by products. Okay, okay, then you have service costing, standard, marginal and budgetary. अब इसमें से हो सकता है आपको एक वर्ड भी नहीं समझाओ, बट एटलीस्ट एक आपको आइडिया होना चाहिए कि कौन से कौन से चैप्टर पढ़ने हैं। So it is a total of 15 chapters guys. Exhaustive है, मजा आएगा पढ़ने में, काफी, अ, लेंदी है पोर्शन, बट इट्स ओके। अपन लोग इसको इस तरह से मैनेज करेंगे कि कहीं पे भी प्रॉब्लम नहीं होगा, डोंट वरी, ठीक है। यस, चलो डन। सो ये आप लोग एक बार लिखना चाहोगे, मेरे हिसाब से लिख लो, नहीं भी लिखा तो चलेगा। हाँ, वॉल्यूम 1 का इंडेक्स खोलोगे, वॉल्यूम 2 का इंडेक्स खोलोगे तो बाय डिफॉल्ट आपको ये दोनों चीजें मिल जाएँगी, राइट। अब आ जाता हूँ मैं तुम लोगों को बताने के लिए that what is going to be my teaching style, मेरा पढ़ाने का तरीका क्या होने वाला है वो अब मैं आपको बताऊँगा, जिसको मैं बोलता हूँ my teaching style. My teaching style is going to be a combination of three things. सबसे पहले मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल से बताऊँगा, कनेक्ट करूँगा कोई भी कॉन्सेप्ट को। तो सीधा समझो मेरे को कोई कॉन्सेप्ट समझाना है तो मैं वो कॉन्सेप्ट पढ़ाऊँगा ही नहीं, मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल दूँगा, वो एग्जाम्पल से आपको कनेक्ट करवाऊँगा कि अच्छा ये चीज हो रही है आपके एग्जाम्पल में, और फिर आप लोग खुद डिराइव कर पाओगे in majority of the cases, अच्छा ये एग्जाम्पल से कनेक्ट होता हुआ ये कॉन्सेप्ट था। एंड देन फिर बाद में इसी को कनेक्ट करवाएँगे and we will try to derive formulas. और एक बार ये हो गया, फिर बाद में अपने को करने हैं बहुत सारे ढेर सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चन एंड आंसर्स, बहुत सारे practical question and answers is what we have to do. क्या बोलता है public? Done. So this is going to be my teaching style, है ना। क्या एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से मैं कनेक्ट करूँगा आपको, उस एग्जाम्पल के बलबूते पे कॉन्सेप्ट समझेगा आपको, फिर अपन डिराइव करेंगे कुछ फॉर्मूलाज, एंड देन फिर many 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 practical question and answers from the book that you have. Yes, obviously optimise में से फिर सारी चीजें आप लोगों को मैं करवाऊँगा। ओके, अब एग्जाम लिखना है अपने को, तो एग्जाम का पेपर पैटर्न क्या होगा सर, तो ये भी आप लोगों को लिखना जरूरी है। देखो ये सब चीजें फर्स्ट डे पे बता दें तो बेटर रहता है, so that you are also aware of these things कि हमारा पेपर पैटर्न क्या है। कई बार स्टूडेंट को वही नहीं पता, सीधा चालू कि हाँ चलो COST SHEET से चालू, ऐसा नहीं, पेपर पैटर्न पता होना चाहिए। So paper pattern is in all going to be of 100 marks. इस 100 मार्क्स में दो बाइफर्केशन है, एक है एमसीक्यू और दूसरा है डिस्क्रिप्टिव।
MCQ and descriptive. MCQ is going to be of 30 marks, very important. And descriptive, तो डिस्क्रिप्टिव है, this is going to be of 70 marks. ठीक है, ये जो एमसीक्यू है ना, ये बेसिकली केस बेस्ड सिनारियो है। केस बेस्ड सिनारियोज दिया जाएगा आपको। तो बेसिकली है क्या पता है क्या, जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन अपन सॉल्व करेंगे ना, उसी के ऊपर एक एमसीक्यू बन जाएगा, case based scenario, right, of, and there will be questions of 1 to 2 marks, questions of 1 to 2 marks. ज्यादा मार्क्स का भी हो सकता है, बट यूजुअली 2 मार्क के लिए क्वेश्चन आता है। बचता है क्या मेरा ये 70 मार्क्स। इसमें क्या होगा, ध्यान से सुनना, इसमें होगा question number 1 to question number 5, question number 6, जिसके अंदर question number 1 will be compulsory of 14 marks, and जो बचा हुआ क्वेश्चन नंबर 2 टू 6 है उसमें से कोई भी 4 क्वेश्चन आपको करना पड़ेगा। देखो मैं दिखाता हूं। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन कंपल्सरी 14 मार्क्स का, और फिर क्वेश्चन 2 टू 6 में से, क्वेश्चन 2 टू क्वेश्चन 6 में से आपको करना है एनी 4, 2 3 4 5 6, 5 क्वेश्चन है, इसमें से आपको करना होगा एनी 4। तो इसका मतलब क्या हुआ, 14 मार्क्स इंटू 4, ये हो गया आपका 56 मार्क्स। समझे क्या तुम लोग? सो, ये मेरा 56 मार्क्स, यहां पे ये 14 मार्क्स एंड यहां पे ये 30 मार्क्स। इस तरह से मेरा पूरा का पूरा पेपर पैटर्न सेटअप हो जाएगा। तो अच्छा एवरीबॉडी बोलो बोलो, टेल टेल, ठीक है। सो ये आपका पेपर पैटर्न है, मेरे हिसाब से आप लोगों को लिख लेना चाहिए, बेटर रहेगा।
ये लिख लो एक बार, है ना। तो अभी अपने को एक आइडिया आ गया that what is our portion. So सुनो ना, portion I mean paper pattern क्या है ये अपने को समझ में आ रहा है? यस। तो इस हिसाब से अपना पेपर पैटर्न कंप्लीट होगा। एमसीक्यू भी, डिस्क्रिप्टिव भी। MCQ 30 marks, descriptive 70 marks. MCQ case based scenario एक दो दो मार्क का आएगा, ये 70 मार्क्स का descriptive. Question number 1 compulsory, तो कोई भी चैप्टर ऑप्शन में नहीं छोड़ सकते आप, क्योंकि वो क्वेश्चन नंबर 1 में आ गया तो। एंड बाकी का 2 टू 6 में से आपको करना है अटेम्प्ट एनी 4। टीचिंग स्टाइल अपना डिस्कस हो गया बॉस। क्या पोर्शन है लिख लिया अपन लोग ने, समझ लिया है। अब इसको एग्जीक्यूट करने का टाइम आ रहा है। कौन सी बुक्स मिलने वाली है, बुक्स के अंदर कंटेंट क्या होने वाला है, ये सारा चीज आप लोगों को मैंने बता दिया है। Module, RTP, MTP, past paper, old practice manual, in general ये आप लोग इंटरमीडिएट का एग्जाम्स कैसे क्लियर करोगे वो भी मैंने बता दिया है। बस अब ये जर्नी स्टार्ट करने का टाइम आ गया है with an intention to score 90 plus marks for sure in the examination. क्या बोलता है पब्लिक? चलो आओ लेट्स स्टार्ट। चलो आओ लेट्स स्टार्ट। सो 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 मैं स्टार्ट कर रहा हूँ मेरे, हाँ, मैं स्टार्ट कर रहा हूँ मेरे चैप्टर से। पहला chapter which is going to be cost sheet, a very favourite chapter of ICAI. हर अटेम्प्ट में 10 मार्क के लिए पूछना ही पूछना इंस्टीट्यूट को बाय डिफॉल्ट। जी हाँ, समझ रहे हो, मतलब पूछना ही है इंस्टीट्यूट का, फेवरेट है, ठीक है। अच्छा एक और चीज, दो तीन चीज याद रखना। देखो अपने को है ना रेगुलरली कम्युनिकेशन रखना है। ऐसा नहीं होगा कि मैं बस आऊँगा पढ़ाऊँगा आप ऐसे ऐसे करके चले जाओगे, नहीं। आपको डाउट आ रहा है आप पूछो, आपको कुछ बात करना है आप बात कर सकते हो। आपको आ, बाद में आफ्टर क्लास, अभी होता है ना कभी कभी क्लास में समझ जाता है, बाद में क्लिक होता है ये तो नहीं समझा, तो वो अगर कोई डाउट आया वो तुम लोग डिस्कस कर सकते हो। That's how it should be, है ना। कुछ कुछ बीच बीच में मैं होमवर्क देते रहूँगा एंड प्लीज इंश्योर करना कि आप लोग homework time to time properly कर रहे हो, because that is very very important, right. चलो सो अब आ रहे अपन लोग अपने फर्स्ट चैप्टर के ऊपर। As a part of module, it is a part of chapter 6, and that basically is going to be cost sheet chapter number 6. Let's start with cost sheet. चलो जैसा कि मैंने बोला था आपको कि मैं स्टार्ट करूंगा बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ, तो मेरा ये सबसे पहला एग्जाम्पल आ रहा है आपके स्क्रीन पर। ऐसा सोचो कि मिस्टर संकल्प, जिसके आप लेक्चर्स अटेंड कर रहे हैं, वो है 18 साल के। जी हाँ, आपकी एज के हैं मिस्टर संकल्प। अब आप मुझे बताओ, 18 साल की उम्र में कोई कमाता है क्या? ऑब्वियसली नॉट सर, अभी तो हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कमाएंगे कहां से? Very good, correct answer. But sir हम लोग को भी तो 18 साल की उम्र में भी अपने को कई बार कॉलेज जाना है, क्लास जाना है, या फिर से फॉर एग्जांपल कोई फ्रेंड को मिलने जाना है, कभी बाहर घूमने चले गए, कभी पार्टी करने चले गए, कभी बुक्स खरीदने हैं, कभी कपड़े खरीदने हैं। सर इतनी सारी चीजें हैं, वो सब के लिए पैसा कहां से आएगा? तो आपकी एज में यूजुअली आपको मिलता है पॉकेट मनी। क्या मैं सही बोल रहा हूं? बिल्कुल, एग्जैक्टली मिस्टर संकल्प के साथ। अब ऐसा सोचो कि मिस्टर संकल्प 18 साल के हैं, आ, सर आप दिखते तो वैसे उतने ही साल के हो, नहीं? तो मिस्टर संकल्प 18 साल के हैं एंड मिस्टर संकल्प को अब मिलने वाला है क्या? पॉकेट मनी। मुझे बताओ कितना पॉकेट मनी दिलवाओगे यार मेरे को, कितना पॉकेट मनी दिलवाओगे? ठीक है, एवरी मंथ के स्टार्ट में, first day of the month, मेरे पेरेंट्स मुझे पॉकेट मनी दे देते हैं 1500 रुपया का। करो ना कुछ, 1500 रुपए तक का पॉकेट मनी दिलवाओ ना, क्योंकि 1500 रुपए में मुझे लगता है कि यार मेरा काम हो जाएगा महीने का। क्या बोलते हो, चलेगा? तुम्हारा परमिशन है। सो से फॉर फर्स्ट जैन, ऐसा अज्यूम करते हैं आज फर्स्ट जैन है। फर्स्ट जैन को मेरे पेरेंट्स आए, मॉर्निंग में उठे और बोला कि ये ले बेटा तेरा ये एक महीने का pocket money. So rupees fifteen hundred per month का हमारा पॉकेट मनी डिसाइड हुआ है। फिफ्टीन हंड्रेड पर मंथ का हमारा पॉकेट मनी डिसाइड हुआ है। ठीक है, अब एवरी मंथ मेरे को ये महीने का एक पॉकेट मनी मिल जाएगा। से फॉर एग्जांपल फर्स्ट फेब है तो फर्स्ट फेब को भी पंद्रह सौ पर मंथ मिल जाएगा मेरे को। से उसके बाद फर्स्ट फर्स्ट मार्च आया तो फर्स्ट मार्च को वापस से पंद्रह सौ रुपया पर मंथ मिल जाएगा। सर समझो पंद्रह सौ आपको मिला और आपने खर्चा किया ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज ओनली, तो थ्री हंड्रेड रुपीज का क्या होगा? Three hundred rupees is my profit. उतना काइंड ऑफ बोल सकता हूं कि मैंने मेरा सेविंग्स किया है। फ्यूचर में हो सकता है ना काम आए। फर्स्ट फेब, फेब्रुअरी का महीना वैलेंटाइन डे होता है, हो सकता है कि पंद्रह सौ का तो खर्चा हो जाए, वो जो तीन सौ रुपया बचाया था जनवरी में वो भी मेरा यूज होना चालू हो जाए। तो ऐसा एडजस्टमेंट होते रहेगा and fifteen hundred rupees per month का मेरे को मेरा पॉकेट मनी मिल जाएगा। ठीक है, अब बात कुछ ऐसी है कि ये पॉकेट मनी मेरे को क्यों मिल रहा है? सीधी सी बात है, मेरे को मेरे खर्चे करने के लिए मिल रहा है। सो मेरे को मेरे पेरेंट्स ने बोला तेरे को है ना हम लोग मंथली पॉकेट मनी तो दे रहे, अब तू हमारे को थोड़ा बता तो जरा कि तेरा कहाँ कहाँ पे खर्चा होता है। भाई हमको, हम लोग ने तेरे को पॉकेट मनी दिया, तू हमारे को बता क्या क्या तेरा खर्चा हुआ है। तो क्या हुआ पता है क्या, जनवरी में उन्होंने मुझे पॉकेट मनी दिया, जनवरी का मेरा ठीक है ना थोड़ा बहुत यूज हो गया, थोड़ा बहुत मेरा सेविंग्स था गया। फिर फेब्रुअरी का भी उन्होंने मुझे पॉकेट मनी दिया और बोला फेब्रुअरी में भी तेरा, मतलब फेब्रुअरी में भी मेरा खर्चा ऑल ऑफ दैट हो गया। उन्होंने बोला कि यार क्या चल रहा है, इसको पूछे तो सही। तो मेरे पेरेंट्स ने मुझे बुलाया और बोला कि हम लोग को जरा बता तो, जनवरी में फेब्रुअरी में तेरे को हम लोग ने जो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज का पॉकेट मनी दिया है उसका तूने क्या किया रे, जरा हम लोग को बता तो। बोला, हाँ हाँ बताता हूँ ना, मेरे पास सारा हिसाब है। तो मम्मी मम्मी पापा पापा मैं आपको फेब्रुअरी का बताना चालू करता हूँ। तो मैंने उनको बताना चालू किया कि मैं फर्स्ट फेब को गया, मेरा सौ रुपए का खर्चा हुआ। उन्होंने पूछा किस चीज में खर्चा हुआ, उन्होंने बोला मेरा, मैंने बोला मेरा ट्रैवलिंग हुआ, मेरा मेरा मैंने थोड़ा कुछ खाना खाया तो ये हुआ, प्लस मेरा इधर उधर का भी और थोड़ा खर्चा हो गया। बोला अच्छा अच्छा अच्छी बात है। फिर सेकंड फेब को क्या हुआ, बोला अरे मेरे को याद नहीं आ रहा है, सेकंड फेब को मैंने कहीं पे लिख के रखा था, हाँ मेरा है ना दो सौ रुपए का खर्चा हुआ। अच्छा कहाँ कहाँ पे खर्चा हुआ, आ, मम्मी हाँ पापा याद नहीं आ रहा है कहाँ पे खर्चा हुआ। अच्छा फिर थर्ड फेब को, आ, पापा थर्ड फेब को तो संडे था तो मैं घर पे ही था तो कुछ खर्चा नहीं हुआ। अच्छा फोर्थ फेब को, आ, पापा फोर्थ फेब को अप्रोक्सीमेटली वन फिफ्टी का खर्चा हुआ। अच्छा वेरी गुड सर। पापा फिफ्थ फेब को, आ, पापा अभी तो भूल गया, इतना याद नहीं है मेरे को, तो फर्स्ट दो तीन दिन का याद है। सो, मैंने पॉकेट मनी लिया बट मैं वो पॉकेट मनी को प्रॉपरली रिकॉर्ड ही नहीं कर रहा था, कहीं पे मेंटेन ही नहीं कर रहा था कि मेरे को ये पॉकेट मनी जो मिल रहा है उसको मैं खर्चा कहां पे कर रहा हूं, उसका तो मुझे आइडिया रखना चाहिए कि नहीं। मैंने रखा ही नहीं यार, मम्मी पापा ने कुछ बोला ही नहीं तो मैं क्या रखूं। फिर मेरे को बोला अच्छा ऐसा ऐसा, फोर्टीन फेब को कितना खर्चा हुआ? अरे पापा मम्मी सच्ची बोलता हूँ, फोर्टीन फेब को तो मैंने पांच सौ रुपए का बुक्स लिया। अच्छा बुक्स लिया पांच सौ रुपए का, हम्म हमारे को उल्लू बना रहे हो। अरे नहीं नहीं पापा सच्ची में। और ऐसे करते करते मैंने उनको बोला पापा मेरा तो यार फेब्रुअरी में टोटल सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज का खर्चा हो गया, सिक्सटीन हंड्रेड का खर्चा हो गया। तो पापा बोले पर मैंने तो तेरे को फिफ्टीन हंड्रेड ही दिया था, सिक्सटीन हंड्रेड का कैसे खर्चा हुआ? अरे पापा थोड़ा बहुत जैन में बचा था वो भी मैंने इधर यूज कर लिया। मेरे मम्मी पापा ने मुझे प्यार से बिठा के समझाया कि देख बेटा कोई प्रॉब्लम नहीं है, तेरे को जितना खर्चा करना है कर, बट एटलीस्ट कहां पे खर्चा हो रहा है यार वो तो तेरे को पता होना चाहिए ना कि कहां पे खर्चा हो रहा है। बोलो हाँ या ना, सही है ना, गलत तो नहीं बोल रहे मेरे मम्मी पापा? मैं बोला हाँ आप बराबर बोल रहे हो कि मेरे को है ना लिखना चाहिए था कि कितना खर्चा हो रहा है, मैंने तो लिखा ही नहीं कि कितना खर्चा हो रहा है। तो उन्होंने बोला ठीक है कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम ध्यान रखना। फिर उन्होंने नेक्स्ट मंथ में मुझे वापस से बुलाया, तो मैंने कितना खर्चा डेली हुआ है वो लिखा, बट बताया ही नहीं कि कौन सा खर्चा कहाँ पे हुआ। मतलब मैंने लिखा कि भाई फर्स्ट फेब को हंड्रेड रुपीज का हुआ, सेकंड फेब को टू हंड्रेड का, थर्ड फेब को फोर हंड्रेड का, फिफ्थ फेब को सेवन हंड्रेड का। तो ऐसे मेरा खर्चा रोज कितना हुआ है वो मैंने लिखा, बट कौन सा खर्चा कहाँ पे हुआ है वो कौन लिख के देगा? सर वो तो मैं लिखना ही भूल गया। हाँ तो फिर कैसे चलेगा? तो मम्मी पापा ने मुझे फिर समझाना चालू किया। उन्होंने बोला कि देख तेरे को सबसे पहले हम लोग ने क्या बोला कि तू अमाउंट को रिकॉर्ड करना चालू कर। हाँ मैंने रिकॉर्ड किया है, मैंने रिकॉर्ड किया है कौन से दिन पे मेरा कौन सा खर्चा हुआ है। बेटा तूने रिकॉर्ड किया है, but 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 तू इसको क्लासिफाई कर सकता है क्या कि कितना खर्चा कहाँ पे हुआ है? मैं बोला नहीं मैंने रिकॉर्ड तो किया है बट मुझे ध्यान नहीं है। फर्स्ट डे का ध्यान है, ट्रैवलिंग में मेरा हुआ रहेगा पचास रुपया, ईटिंग में बीस रुपया, मिसलेनियस थर्टी रुपीज, ऐसे करके मेरे को ध्यान है, बट एग्जैक्ट कितना खर्चा हुआ है पापा पापा मम्मी मम्मी मुझे याद नहीं आ रहा है मेरा एग्जैक्ट कब कब किसके लिए कितना खर्चा हुआ है। सेकंड पॉइंट मम्मी पापा ने समझाया मुझे कि देख बेटा सबसे पहला तो तेरे को हम बोले थे कि तेरे को सिस्टमेटिकली रिकॉर्ड करना है, और हम लोग ने देखा कि तूने सिस्टमेटिकली रिकॉर्ड किया है। क्या सिस्टमेटिकली रिकॉर्ड किया है कि भाई कितने क्या क्या मेरे खर्चे हुए, बट इस सिस्टमेटिक रिकॉर्ड के साथ बेटा क्यों ना तू इस तेरे खर्चे को साथ साथ में क्लासिफाई भी करते जाए। मैंने पूछा क्लासिफाई ये क्या होता है मम्मी मम्मी पापा पापा मुझे नहीं पता क्लासिफिकेशन का मतलब। अरे बेटा क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन मतलब कितना खर्चा अपना ईटिंग में हुआ है, कितना ट्रैवलिंग में, कितना बुक्स में, कितना वैलेंटाइन में, कितना रोजेस में, हमको भी तो पता चले। मैं बोला हाँ बात तो सही है आपका, सो क्यों ना सिस्टमेटिकली तू रिकॉर्ड करे उसको। मैं बोला ओके डन कर दूंगा। क्यों ना उसको तू क्लासिफाई करे। मैं बोला पापा मम्मी वो भी कर दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर उन्होंने मुझे और एक चीज बताई, फिर उन्होंने बोला कि ऐसा कर तू एक स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मेट में हमारे को ये करके दे। बोला, है स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मेट क्या होता है मम्मी पापा? स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मेट मतलब एवरी मंथ में तेरे को ऐसे रिकॉर्ड करने का, ये डेट आ गया तेरा, मालूम है अपन लोग जर्नल एंट्री पास करते हैं वैसा सिस्टमेटिकली कि भाई ये फर्स्ट फेब है, टोटल एक्सपेंसेस, फिर बाद में नीचे लिख, हाँ भाई ईटिंग में क्या खर्चा किया, थर्टी रुपीज का खर्चा हुआ, आ, मेरा ट्रैवलिंग का कितना खर्चा हुआ, फिफ्टी रुपीज का खर्चा हुआ, मेरा मिसलेनियस, मिसलेनियस में मैंने क्या किया, पापा स्टेशनरी खरीदा और ये खरीदा, उसका मेरा बीस रुपए का खर्चा हुआ, टोटल मेरा हंड्रेड रुपीज का खर्चा हुआ। अब देख कितना सिस्टमेटिक लग रहा है ये।
बोला हाँ यार बात तो सही है, कौन से दिन को टोटल कितना खर्चा हुआ है सिस्टमैटिकली रिकॉर्ड हो गया। हाँ, कौन सी चीज पे कितना ज्यादा खर्चा हुआ है, कम खर्चा हुआ है, वो भी यहाँ पे रिकॉर्ड हो गया। तो मुझे पता चल गया भाई ईटिंग में मेरा ज्यादा जा रहा है या ट्रैवलिंग में ज्यादा जा रहा है या मिसलेनियस में जा रहा है, तो ये भी मैंने बाइफर्केशन कर दिया। अब ऐसे करते करते मेरे को टोटल आइडिया आ जाता है कि टोटल खर्चा कितना हुआ, इंडिविजुअल ईटिंग में कितना खर्चा हुआ, कौन सी तारीख को कितना खर्चा हुआ, and everything is systematically arranged in front of me. तो मम्मी पापा ने बोला कि क्यों ना तू इसको एक स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मेट में अरेंज करके दे हमारे को, ताकि हमारे को भी पता रहे that okay this is the total bifurcation of the costs. वाह क्या बात कही है, एकदम सही बोल रहे हो आप तो। तो सिस्टमेटिकली मैं रिकॉर्ड कर लूंगा तो अच्छा होगा कि ऑब्वियसली ना। अब अगर भाई देखो, अगर मैं सिस्टमेटिकली ऐसे रिकॉर्ड करवाता हूं तो अपने को पता है देखो कि भाई मेरा क्या-क्या खर्चा होता है, से ट्रैवलिंग, ईटिंग एंड बुक्स एंड फिर टोटल। तो अब मैं मम्मी पापा को एक सिस्टम फॉलो करवा दूंगा कि भाई travelling, eating, books and से टोटल एंड मिसलेनियस एंड जो भी है। अब मैं इधर आ गया फर्स्ट मार्च को, फर्स्ट मार्च को मेरा ट्रैवलिंग में हुआ थर्टी, ईटिंग में हुआ फिफ्टी, बुक्स में हुआ ट्वेंटी, टोटल कितना हो गया, टोटल हो गया हंड्रेड। अब ये देखो systematically recorded, yes, classification done, yes, classification also done, total भी मिल रहा है, यस। कहना इसे एक फॉर्मेट में है, अब यही फॉर्मेट में हर डे फॉलो करूंगा, सेकेंड मार्च को भी, थर्ड मार्च को भी, फिफ्थ मार्च को भी, डन। एंड एग्जैक्टली यही चीज मम्मी पापा ने मुझे समझाई। एंड मैं आपको बताता हूं कि ये तो हुआ अपने लिए, ये तो हुआ अपने इंडिविजुअल के लिए। अगर कोई बिजनेस है और उसको पता करना है कि उसका क्या-क्या खर्चा हुआ है, क्या-क्या रेवेन्यू, क्या-क्या इनकम, क्या-क्या एक्सपेंस, कब कब कितना किस किस चीज के बाइफर्केशन में हुआ है, तो क्या, क्या उसको ये चीज कैसे पता चलेगी? क्या ना इसे उसको भी तो रिकॉर्ड करना पड़ेगा, उसको भी तो अपने खर्चे को क्लासिफाई करना पड़ेगा, उसको भी तो एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में डालना पड़ेगा, so that he can understand कि भाई कौन सा चीज कहां पे क्या हुआ है। एंड एग्जैक्टली इसी से इवोल्यूशन हुआ, इसी से डेवलपमेंट हुआ something called as the concept of cost sheet का फॉर द बिजनेसेस। पब्लिक को रियलाइज हुआ कि यार अगर इंडिविजुअल लेवल पे हमारे को इतना सब चीज मेंटेन करना पड़ रहा है तो क्यों ना हम लोग इसको ऐसे भी मेंटेन करें। Ayushi is saying such a good thing कि just like cash, petty cash book made by petty cashier, exactly. तो that is one of the things. But यहां पे अपने को कॉस्ट शीट जब बनाना है तो अपन लोग कॉस्ट शीट बनाएंगे एक मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न के लिए, एक मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी के लिए। जब अपन ये एक मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी के लिए बनाएंगे ना, तो इसमें काफी सारी चीजें जो पेटी कैशियर के उसमें नहीं आती है वो आना चालू हो जाएगी। जैसे रॉ मटेरियल हो गया, जैसे फॉर एग्जांपल प्रोडक्शन कितना हुआ है, कितना स्टॉक मेरे पास बचा है। तो ये सारा अगर मेरे को एक सिस्टमेटिक फॉर्मेट में, स्टैंडर्डाइज फॉर्मेट में क्लासिफिकेशन और रिकॉर्डिंग के साथ मिल जाए तो कहना इससे बिजनेस की तो हो जाएगी बल्ले बल्ले, बिजनेस की तो वाह वाह हो जाएगी। And that is where the concept of cost sheet was developed. Start होता है ये आपके और मेरे साथ, इंडिविजुअल लेवल पे पब्लिक करने लगा, इंडिविजुअल लेवल पे पब्लिक पेटी कैश बनाने लगा। पब्लिक ने सोचा कि यार यही सेम चीज बिजनेस में करते हैं, पर बिजनेस को एक एडवांस लेवल पे लेके जाना पड़ेगा। तो एडवांस लेवल पे अपन कैसे लेके जाएँगे? By making something called as a cost sheet, by making something called as a cost sheet. ए समझ गुरु आप लोगों को एवरीबॉडी? तो कॉस्ट शीट में अपने को क्या करना है? सिस्टमैटिकली रिकॉर्ड। मजाक मजाक में आप लोगों को इसका डेफिनेशन भी करवा दिया, कभी अगर थियोरी में आ गया तो अपने को पता होना चाहिए ना public. Systematically record, classify and last में एक स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मेट होना चाहिए। सो, अब मैं क्या करूँगा, आज से मैं लाइफ में जो भी खर्चा करने वाला हूँ उसको मैं क्या करूँगा, करेक्ट, सिस्टमैटिकली रिकॉर्ड करूँगा। तो सिस्टमैटिक रिकॉर्डिंग प्लस रिकॉर्ड करके क्या करूँगा उसको क्लासिफाई, प्लस क्लासिफाई करके उसको एक स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मेट में प्रेजेंट करूँगा, एक स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मेट में इसको प्रेजेंट करूँगा। ये सब मिला के मेरा बनता है कॉस्ट शीट, ये सब मिला के मेरा बनता है कॉस्ट शीट। ए समझ गए everybody? But obviously for a manufacturing entity. तो मैं ये बनाने वाला हूँ मेरी मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी के लिए। तुम्हारे को ऐसा कुछ बनाना है तो तुम बना लो, तुम्हारे अपने आप के लिए उसको तुम पेटी कैश या कुछ भी नाम दे सकते हो। देखो घूम फिर के सब लॉजिक्स तो वही एक ही साथ कनेक्ट होने वाले हैं, राइट गाइस? ओके, अब ये मैं क्यों बना रहा हूँ, ये मैं क्यों बना रहा हूँ कॉस्ट शीट, मैं क्यों बना रहा हूँ, लॉजिकली सोचो और मुझे बताओ। कॉस्ट शीट मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि मुझे पता चल सके कि मेरा कितना खर्चा हुआ है टोटल, इंडिविजुअल एक्सपेंस का मेरा कितना खर्चा हुआ है, प्रोडक्ट वाइज मेरा कितना प्रॉफिटेबिलिटी हो रहा है। भाई प्रोडक्ट वाइज मैंने कितना यूनिट सेल किया और सामने कितना खर्चा किया, तो मुझे पता चलेगा ना कि मेरे को कितना फायदा हो रहा है। एग्जैक्टली यही रीजन है कि मैं कॉस्ट शीट बना रहा हूँ, कि मैं कॉस्ट शीट बना रहा हूँ। तो क्या लिख रहा हूँ मैं इधर, देखना है ध्यान से, खर्चा, खर्चा या जिसको अपन बोलते हैं कॉस्ट को सिस्टमैटिकली रिकॉर्ड करके, कॉस्ट या खर्चे को सिस्टमैटिकली रिकॉर्ड करके क्लासिफाई करके एक अंडरस्टैंडेबल स्टेटमेंट फॉर्म में, एक स्टेटमेंट फॉर्म में प्रेजेंट करना। सही बोल रहा हूं ना मैं? क्यों कर रहे हैं अपन लोग ये? ताकि अपने को कॉस्ट पता चले, ताकि अपने को प्रॉफिट पता चले। सो, एक अपन लोग लिख लेते हैं भाई, भाई कॉस्ट हो रहा है उसको मैनेज भी तो करना पड़ेगा ना, कोई कॉस्ट बहुत ज्यादा ना हो जाए, तो टू मैनेज कॉस्ट, बराबर है। और क्या पॉइंट हो सकता है? To calculate product wise profitability. So to calculate, to calculate product wise cost and product wise profit. ए समझ गए, ठीक है, एक बेसिक आइडिया आ गया अपने को बेटा। बोलो बोलो, चल चल चलो, लिख लिया ये तुम लोग ने, लिख लो एक बार, लिखना है तो बात बाकी ये नोट्स तुम लोगों को मिलने ही वाले, so don't have to worry. Done. चलो अब मैं आगे बढ़ रहा हूं। Yes, hmm, done. Uh, it can also be to control miscellaneous expenditure, बिल्कुल, and to see that the employees are not misusing it. ओ, ये तो एकदम हाई लेवल पे आ गई। सी, uh, कॉस्ट शीट का इंटेंशन वो नहीं होता है, फ्रैंकली स्पीकिंग। वो चीज आपकी जो पेटी कैश बुक बनाते हैं ना उसमें यूज आती है सर। वैसे कॉस्ट शीट में इतना लोड नहीं है इस चीज का। चलो एनीवेज, अब क्या लोड है, क्या चीज है ये कॉस्ट शीट, आओ उसको समझने की कोशिश करते हैं।
ओके वैष्णवी डन, चलो लेट्स स्टार्ट। अब सुनो ना, ऐसा सोचो कि ये कॉस्ट शीट का फॉर्मेट अब अपने को बनाना है, अपन दोनों को साथ में मिलके बनाना है, ठीक है। अब अगर मेरे को ये कॉस्ट शीट का फॉर्मेट बनाना है तो मैं क्या करूँगा? तो जब ओरिजिनली ये कॉस्ट शीट का फॉर्मेट बना था तो उनका थॉट प्रोसेस क्या था, अब वो मैं तुम लोगों को बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। तो यहाँ पे मैं बना रहा हूँ तुम लोगों के लिए कॉस्ट शीट, यहाँ पे मैं बना रहा हूँ कॉस्ट शीट। इस कॉस्ट शीट को बनाने के लिए उन्होंने सबसे पहले बोला जो आपका कॉस्ट है ना, कॉस्ट, उसको क्लासिफाई करना पड़ेगा। सर किसमें क्लासिफाई करना पड़ेगा? तो उन्होंने बोला इसको दो पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कि भाई आप जो कॉस्ट इंकर कर रहे हो वो डायरेक्ट कॉस्ट है या फिर वो इनडायरेक्ट कॉस्ट है। सर क्या फर्क है दोनों में, डायरेक्ट कॉस्ट इनडायरेक्ट कॉस्ट? बताता हूँ, बट उसके पहले आपको बता दूँ कि भाई सबसे पहला काम अपने को कॉस्ट शीट बनाना, ये अपन लोग को अश्योरिटी आ गया, अपने को लगा हाँ यार बात तो सही बोल रहे हैं, कॉस्ट शीट तो बनाना ही चाहिए यार। इंडिविजुअल लेवल पे जब अपने को लग रहा है कि मम्मी पापा जो बोल रहे हैं वो सही है, कॉस्ट शीट बनना चाहिए इंडिविजुअल लेवल पे भी, तो यार बिजनेस लेवल पे तो बनना ही चाहिए पब्लिक, सीधी सी बात है। तो अब चलो आओ इस कॉस्ट शीट को एक स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मेट में बनाने का कोशिश करते हैं, so that everybody can interpret it, can understand it and everybody can use it also. आओ तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इस कॉस्ट को बाइफरकेट कर दूँगा। भाई ये जो कॉस्ट हुआ है ये डायरेक्ट कॉस्ट है या ये इनडायरेक्ट कॉस्ट है? तो सर दोनों का डिफरेंस बताओ ना मेरे को कि क्या होता है डायरेक्ट कॉस्ट और क्या होता है इनडायरेक्ट कॉस्ट। आओ समझने की कोशिश करते हैं what exactly either of it means. तो अगर मैं बात करता हूँ एवरीबॉडी, अगर मैं बात करता हूँ डायरेक्ट कॉस्ट की, then in that case direct cost मतलब ऐसा cost which is dependent on production. Sir क्या बोल रहे हो, कुछ नहीं समझा, आओ बताता हूँ, बस एक बार लिख देने दो फिर एक्सप्लेन करता हूँ with an example. Which is dependent on production, which is dependent on production. So अगर ये डिपेंडेंट है प्रोडक्शन के ऊपर तो इसका मतलब क्या हुआ, एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं कैलकुलेटर का। आप मुझे बताओ कि क्या ये एक कैलकुलेटर बनाने को कितना रॉ मटेरियल लगता है? तो मैं आपको बोलता हूँ एक कैलकुलेटर बनाने को दो किलो का रॉ मटेरियल लगता है, ठीक है। ध्यान से सुनना मेरी बात को प्लीज। एक कैलकुलेटर बनाने को दो किलो का रॉ मटेरियल लगता है मेरा, एंड एक किलो रॉ मटेरियल का कॉस्ट कितना है पता है आपको? रुपीज टू हंड्रेड पर केजी, टू हंड्रेड पर केजी। क्या मुझे कोई बता सकता है एक कैलकुलेटर बनाने के लिए कितना रॉ मटेरियल का कॉस्ट लगता है? बोलो बोलो, टेल टेल। तो आप बोलेंगे सर सिंपल है, क्या सर एक कैलकुलेटर के लिए दो किलो रॉ मटेरियल, दो किलो रॉ मटेरियल मतलब ऐसा सोचो ना, ये प्लास्टिक मंगाया, एक कैलकुलेटर बनाने के लिए दो प्ला-, दो किलो का प्लास्टिक मंगाया, उसको यूज किया और ये कैलकुलेटर बन गया।
तो एक कैलकुलेटर के लिए दो किलो, एक किलो का कितना है सर? एक किलो का है सर 200 पर kilo. Total raw material cost हो जाता है रुपीज 400। टोटल कैलकुलेटर का कॉस्ट हो जाता है रुपीज 400। ए समझी गुरु एवरीबॉडी? बोलो बोलो, टेल टेल, समझ में आ रहा है आपको चीजें? Right right sir, right sir, right sir, done. अब मुझे एक बात बताओ, ये मैंने कैलकुलेटर के लिए प्लास्टिक मंगाया, प्लास्टिक को मैंने यूज किया और प्लास्टिक से रॉ मटेरियल बना दिया, 400 रुपया लगा। अब अगर मेरे को और रॉ मटेरियल बनाना है तो क्या मेरे को वापस से प्लास्टिक मंगाना पड़ेगा क्या? बोलो बोलो, टेल टेल, हाय या ना? अगर मेरे को 10 प्लास्टिक, 10 रॉ, 10 मेरे को कैलकुलेटर बनाना है तो मेरे को कितना रॉ मटेरियल मंगाना पड़ेगा? बोलो बोलो, टेल टेल एवरीबॉडी। मेरे को पता चला कि एक कैलकुलेटर बनाने के लिए 2 किलो रॉ मटेरियल लग रहा है। अब मुझे पत-, बोला है, ऑर्डर आया है कि भाई 10 कैलकुलेटर बनाओ, 10 कैलकुलेटर बनाने का मेरे को ऑर्डर आया है, तो कितना किलो रॉ मटेरियल मंगाना पड़ेगा और कितना मेरा खर्चा जाएगा, मुझे जरा बताओ ना। अरे खर्चा भी बता दो ना आयुषी जी, जब इतना बता ही दिया है तो आपने। देखते हैं अदर्स। ढोली डा डम डम डम, तो बाजे। वेरी गुड, ओके, सही जवाब। सो एक सुनो ना, एक कैलकुलेटर बनाने के लिए मेरे को चाहिए था 2 किलो रॉ मटेरियल, तो 10 कैलकुलेटर के लिए कितना चाहिए होगा? आओ देखते हैं। तो एक कैलकुलेटर के लिए चाहिए 2 किलो रॉ मटेरियल, तो 10 किलो के लिए मेरे को चाहिए होगा 20 kgs raw material. Am I right? The answer is yes sir.
एक कैलकुलेटर के लिए सुनो ना ध्यान से, एक कैलकुलेटर को बनाने में मुझे लग रहा चार सौ रुपए का raw material cost, rupees four hundred as a raw material cost. तो अगर मेरे को दस कैलकुलेटर बनाना है, करेक्ट, मेरे को चार हजार रुपया लग जाएगा as a raw material cost. ऐसे कॉस्ट को which is dependent on production, भाई एक कैलकुलेटर मंगाना है तो दो किलो रॉ मटेरियल मंगाया, हो गया काम। दस कैलकुलेटर मंगाना है, बीस किलो मंगाओ, बीस किलो के हिसाब से कॉस्ट लगेगा। अगर पचास कैलकुलेटर मंगाना है, पचास कैलकुलेटर के हिसाब से रॉ मटेरियल मंगाओ, उतना कॉस्ट लगेगा। उस कॉस्ट को बोलते हैं, उस कॉस्ट को बोलते हैं, जी हाँ, direct cost, a cost which is directly dependent on production. समझ में आया क्या तुम लोगों को गाइस? तो सर इसको डायरेक्ट कॉस्ट बोलते हैं, फिर तो सब डायरेक्ट कॉस्ट ही हुआ। अरे ऐसे कैसे? तो सर इनडायरेक्ट कॉस्ट क्या हुआ? आओ बताता हूं, आओ बताता हूं, एक एग्जांपल लेते हैं अपन लोग इनडायरेक्ट कॉस्ट का। आओ आओ आओ, अब सुनो, मैंने एक फैक्ट्री हायर पे लिया, मैंने एक फैक्ट्री हायर पे लिया। इमेजिन करो मेरे पास एक फैक्ट्री है, इस फैक्ट्री का रेंट है rupees fifty thousand per month, fifty thousand rupees per month. अब बात कुछ ऐसी हो जाती है कि ये जो मेरा फैक्ट्री है ना, अब इसमें मैं आज दस कैलकुलेटर बना रहा हूं, कल उसमें मैं सौ कैलकुलेटर बनाऊंगा, फिर मैं पचास कैलकुलेटर बनाऊंगा। भाई जितना भी कैलकुलेटर बनाना है बना, अपने को रेंट तो पचास हजार रुपया ही देना है पर मंथ। क्या ये रेंट जो मेरा है ये मेरे प्रोडक्शन के ऊपर डिपेंडेंट है क्या? The answer is no. ऐसा कॉस्ट क्या हुआ? समझ में आया क्या तुम लोगों को कुछ भी? ऐसा कॉस्ट हुआ इनडायरेक्ट कॉस्ट, ऐसा कॉस्ट हुआ indirect cost, cost which is not dependent on production, which is not dependent on production. बहुत सारे एग्जाम्पल मिलेंगे, बहुत सारे दूंगा, don't worry, but at least अभी एक बेसिक तो समझ लें कि जब मेरे को इस कैलकुलेटर का रॉ मटेरियल यूज करना था तो जितना कैलकुलेटर उतना रॉ मटेरियल मेरा यूज होगा, उतना मेरा रॉ मटेरियल का खर्चा होगा, डिपेंडेंट ऑन प्रोडक्शन। बट मैं अभी एक रॉ मटेरियल बनाऊं, सौ रॉ मटेरियल बनाऊं या पांच सौ रॉ मटेरियल बनाऊं, मुझे रेंट तो बेटा उतना ही देना है ना। तो क्या मेरे प्रोडक्शन के ऊपर ये raw material cost included, concluded या अ, बोलते हैं ना डिपेंडेंट है क्या? नहीं sir, cost which is not dependent on production is a Indirect cost. क्या आप लोगों को समझ में आया गाइस? राइट, ठीक है। तो मैं एक छोटा सा, एक छोटा सा तुम लोगों के लिए यहाँ पे बाइफर्केशन बना सकता हूँ। क्या नहीं से मैं तुम लोगों के लिए एक छोटा सा यहाँ पे बाइफर्केशन बना सकता हूँ। क्या होगा इस बाइफर्केशन में? इस बाइफर्केशन में होंगे दो कॉस्ट। कौन से दो कॉस्ट? एक होगा डायरेक्ट कॉस्ट, दूसरा होगा indirect cost. Indirect cost, right. Direct cost के लिए क्या लिखेंगे अपन? Cost which is directly dependent on production. So cost which is correct directly dependent किसके ऊपर? On production. तुम लोगों को भी लिखना है, साथ साथ में लिखते जाओ। That is, can I say, इसको मैं बोल सकता हूँ ऐसा cost which changes with change in output. So that is cost which changes with change in output. That is cost which changes with change in output. Got it? इसका बेस्ट एग्जांपल अपन लोग ने लिया एक रॉ मटेरियल का cost, right? So example direct material या जिसको बोलते हैं रॉ मटेरियल, समझो। एंड दूसरा क्या है मेरा? दूसरा है मेरा इनडायरेक्ट कॉस्ट। क्या ये डिपेंडेंट है प्रोडक्शन पे, आउटपुट पे? जरा भी नहीं सर। इसका एग्जांपल क्या लिया अपन ने? फैक्ट्री का रेंट सर। आओ लिखते हैं, आओ लिखते हैं cost which is cost which is not dependent on production, that is does not change with change in output, with change in output. Example यहाँ का बहुत स्ट्रांग है, and that is factory rent, that is factory rent. ए समझे गुरु?
चलो अब ये बेसिक अपन लोग ने लिख लिया है, ये बेसिक अपने को समझ में आ गया। तो सबसे पहला काम COST SHEET में क्या हुआ, बाइफरकेट हो गया सर, या तो डायरेक्ट या तो इनडायरेक्ट में। अब मैं कुछ एग्जांपल लिख रहा हूं, तुम लोगों को मुझे बताना है कि वो डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट है, ठीक है। आओ तुम लोग अगर गूगल ड्राइव पे देख रहे हो कोई बात नहीं, गूगल ड्राइव पे देख के बता दो, तुम लोग अपने बुक में कहीं पे लिख लो, व्हाट्सएप कर दो मुझे, कोई टेंशन नहीं है यार। So let's write down. Suppose मेरा एक बिजनेस है, काय का बिजनेस है? मोबाइल का। चलो मोबाइल बनाने का अपना बिजनेस है, अपने बिजनेस का नाम है मैजिक मोबाइल्स, अपने बिजनेस का नाम है मैजिक मोबाइल्स। आओ अब इस बिजनेस को अपने को रन करना है, ठीक है। सो सीन क्या है देखते हैं, आ जाओ। तुम लोग को बताना है कि ये डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट है, हाँ ठीक है। आओ serial number, particulars and direct और इनडायरेक्ट। आओ देखते हैं। सबसे पहला सीरियल नंबर आता है वन। बोलो क्या आएगा यहां पे? पार्टिकुलर। मैं आपको बोलता हूं बैटरी, मोबाइल का बैटरी, बोलो क्या आएगा, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट? अगर एक मोबाइल है तो उसमें एक बैटरी लगेगा, दस मोबाइल मंगाया तो उसमें दस बैटरी लगेगा, बीस मोबाइल मंगाया तो उसमें बीस बैटरी लगेगा। पहला जितना बैटरी मंगा रहा हूं, जितना मोबाइल मंगा रहा हूं उतना बैटरी लाना पड़ रहा है, उतना बैटरी का कॉस्ट चेंज होते जाएगा डिपेंडेंट ऑन प्रोडक्शन। तो इसका मतलब battery for a mobile phone business, hello, battery for a mobile phone business is a direct cost. समझ में आ गया everybody? Very nice. Vaishnavi, Ayushi, Isha, Isha कहां पे थी तू? Okay nice, okay okay. Second, second के ऊपर आते हैं, सेकंड के ऊपर आते हैं। मोबाइल का स्क्रीन, स्क्रीन आता है ना मोबाइल का स्क्रीन, ऐसा सोचो ये मोबाइल का स्क्रीन है, तो ये जो स्क्रीन है वो क्या होगा बताओ मेरे को, कम ऑन एवरीबॉडी। सीधी सी बात है सर, जितना मोबाइल फोन उतना स्क्रीन लगाना पड़ेगा। स्क्रीन ऐसा सोचो स्क्रीन एक ऑब्जेक्ट के जैसा है, तो स्क्रीन लगाना पड़ेगा ना मोबाइल के ऊपर, करेक्ट। सो स्क्रीन भी क्या हो जाएगा मेरा, डायरेक्ट। तो देखो ऐसे ही अपन लोग पढ़ाई करेंगे, ऐसे ही अपन लोग पढ़ाई करेंगे। मतलब क्या बोलने का कोशिश कर रहा हूं, टू वे कम्युनिकेशन होना चाहिए। आपको भी आंसर देना है, मैं क्वेश्चन पूछूंगा तो आप लोग भी इन्वॉल्व रहोगे, अदरवाइज सो जाओगे, है ना। तो ऐसा नहीं होने दूंगा मैं। दूसरा, एग्जाम्पल्स पहले आएंगे, फिर कॉन्सेप्ट से कनेक्ट होगा और फिर सम सॉल्व होगा, है ना। थर्ड, चलो थर्ड पार्ट के ऊपर आता हूं मैं।
Camera, camera of a mobile phone. Sir जितने मोबाइल उतना कैमरा, सर जितने मोबाइल उतना कैमरा। चलो ठीक है, ये भी तुम लोगों का आ गया है, वेरी गुड। अब मुझे लगता है कुछ एक, चलो पहले इजी देता हूं। फैक्ट्री का रेंट, फैक्ट्री का रेंट बोलो क्या आएगा? तो सर मैंने बता चुका हूं तुम लोगों को, तुम लोग क्या गेस कर रहे हो? चलो इनडायरेक्ट आएगा, ये ठीक है, इजी था ये। अब आ जाते हैं नेक्स्ट के ऊपर। अब आने वाला है मजा, ध्यान से जवाब देना इसका। एम्प्लॉय सैलरी, एम्प्लॉय सैलरी बोलो क्या आएगा? एम्प्लॉय सैलरी कहां पे जाएगा? अब सुनो, यूजुअली सैलरी एक फिक्स्ड अमाउंट होता है जो मैं उसको पे करने वाला हूं। अब भाई मैं दस बनाऊं कि सौ बनाऊं मोबाइल के पांच सौ मोबाइल बनाऊं, एम्प्लॉय को जो सैलरी देना है वो तो उतना ही देना है ना यार। करेक्ट, तो ये हो जाता है इनडायरेक्ट। समझ रहे हो तुम लोग? बट अगर मैं इसकी जगह लिख दूं लेबरर्स वेजेस, लेबरर्स वेजेस, और मैं इधर लिख देता हूं product wise wages based on number of products, तो क्या आएगा? अगर मैंने ये एक प्रोडक्ट बनाया तो मैं उसको सौ रुपया दूंगा, अगर मैंने ऐसे दो प्रोडक्ट बनाए तो मैं उसको दो सौ रुपए दूंगा, अगर मैंने ऐसे तीन प्रोडक्ट बनाए तो मैं उसको तीन सौ प्रोडक्ट तीन सौ रुपए दूंगा। तो ये ऐसा लेबरर्स वेजेस क्या होगा बेटा? करेक्ट, ये हो जाएगा मेरा डायरेक्ट कॉस्ट। ए समझू एवरीबॉडी? बोलो बोलो, चल चल, यस, ग्रेट। नेक्स्ट समझो, और एक एग्जांपल लेते हैं अपन। आ, ऐसे बहुत सारे अपने पास एग्जांपल्स है करने के लिए, we can use everything. Advertisement, advertisement क्या आ जाएगा बोलो? अब ये मैंने ना जानबूझ के डाला है, बोलो मुझे एडवर्टीजमेंट कहां पे जाएगा, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट?
तो एडवर्टीजमेंट भैया डायरेक्ट में भी जा सकता है, इनडायरेक्ट में भी जा सकता है। अगर मैं मोबाइल फोन के साथ स्क्रैच कार्ड फ्री दे रहा हूं तो मैं अगर 10 मोबाइल फोन दूंगा तो 10 स्क्रैच कार्ड देना पड़ेगा, तो फिर ये मेरा डायरेक्ट जैसा हो गया। और अगर मैं बोल रहा हूं कि भाई मैंने एक होर्डिंग लगाया, मैंने एक बहुत बड़ा होर्डिंग लगाया और उस होर्डिंग का मैं पे कर रहा हूं से रुपीज 10,000 पर मंथ। अब इसमें तो वो कोई लेना देना ही नहीं है वो होर्डिंग वाले को, मैं इससे एक यूनिट बनाऊं कि 100 यूनिट बनाऊं, मुझे तो 10,000 रुपया पर मंथ देना ही देना है। सो डिपेंड्स, तो वो आपको क्वेश्चन देगा और उस हिसाब से आपको आइडेंटिफिकेशन करना है। क्या आप लोगों को मोटा मोटा आइडिया आ गया डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट कॉस्ट क्या होता है बेटा? बोलो बोलो, tell tell, done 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 done, right. So so अभी तक अपन लोग ने क्या सीखा? अपन लोग ने अभी सीख-, सीखा कि अपन कर रहे हैं एक चैप्टर जिसका नाम है कॉस्ट शीट। सर वो तो ऑफर होगा ना, कौन सा? तू ये वाला बोल रही है ना आयुषी? हाँ ये ऑफर है, बट तेरा तो खर्चा है ना, तू समझे नहीं। ये देख, सपोज अपन मोबाइल बेच रहे हैं, अपन मैजिक मोबाइल कंपनी, अपन मोबाइल बेच रहे हैं। जब मैं मोबाइल बेचता हूं तो मैं उनको बोलता हूं कि मोबाइल के साथ एक स्क्रैच कार्ड आपको फ्री दूंगा, बराबर है। अब ये स्क्रैच कार्ड का मेरा तो खर्चा है ना, अब मेरे यहाँ पे 100 मोबाइल बिचे, बिके, अगर मेरे यहाँ से there are 100 mobile sold, then in that case I have to give 100 scratch cards. If there are only 5 mobile sold, I have to sold, तो I have to give just 5 scratch cards. तो क्या मेरा स्क्रैच कार्ड का cost is dependent on the number of mobiles? Yes, it becomes a direct cost. समझे? और होर्डिंग अगर मैंने कहीं पे लगा दिया, एक बड़ा होर्डिंग लगा दिया, मैजिक मोबाइल 10,000 रुपीज उसका मेरे को देना है, अब लोग आएंगे, देखेंगे, जाएंगे, बट क्या उससे मेरा डायरेक्टली प्रोडक्शन पे अफेक्ट करेगा क्या? नहीं। ओके सर, समझ गई आयुषी जी, गॉट इट। सो आज अपन लोग ने सीखा कॉस्ट शीट। कॉस्ट शीट में अपन लोग ने क्या सीखा? कॉस्ट शीट में अपन लोग ने सीखा कि मम्मी पापा ने अपने को सिखाया क्या कि सिस्टमैटिकली कॉस्ट को रिकॉर्ड करो, फिर उसको क्लासिफाई करो और फिर उसको एक अंडरस्टैंडेबल स्टेटमेंट में या फॉर्मेट में पुट अप कर दो। That will be your cost sheet. और इसको अब अपन लोग ने डिवाइड कर लिया है दो पार्ट में, एक को नाम दिया है डायरेक्ट कॉस्ट और दूसरे को नाम दिया है इनडायरेक्ट कॉस्ट। ए समझी गुरु एवरीबॉडी? तो इधर तक सब लोगों को समझ में आ गया है गाइस। अच्छा, डायरेक्ट कॉस्ट क्या है? डिपेंडेंट ऑन प्रोडक्शन। भैया डायरेक्ट कॉस्ट क्या है? डिपेंडेंट ऑन प्रोडक्शन। पर indirect cost not dependent on production.
Not dependent on production. समझ में आया एवरीबॉडी? Got it? सो आज के लिए आई थिंक इतना ही काफी है, इससे ज्यादा कराऊँगा तो ओवरहेड्स चले जाएगा, तो इतना रखते हैं। कल अब और लेवल बढ़ेगा, और थोड़ा स्पीड बढ़ाएँगे, और थोड़ा अंडरस्टैंडिंग लेवल बढ़ाएँगे एंड सिस्टमेटिकली करते जाएँगे, है ना। ये सिस्टम आपको सही लग रहा है ना, ताकि डाउट्स भी क्लियर हो रहे हैं तुम लोग के और काम भी हो रहा है, लिख भी रहे हो, यस सही जा रहा है। क्या बोलते हो पब्लिक? डन? स्पीड सही लगा तुम लोगों को? फास्ट करूँ स्लो करूँ कि सही जा रहा है सर, परफेक्ट स्पीड है, जैसा तुम लोग बोलोगे, है ना। एंड, uh, डाउट भी तुम लोग पूछ सकते हो, कोई टेंशन नहीं आगे। अभी आज तो सिंपल था, धीरे धीरे और करते जाएँगे अपन। ओके गाइस, चलो मिलते हैं कल same time same place 5 PM। आज तो चलो मैंने एक ही घंटे का लेक्चर रखा है क्योंकि इनिशियल है, धीरे धीरे बढ़ाते जाऊँगा मैं, फिर one and half hours, two hours, two and half hours भी लेंगे अपन, सो दैट पोर्शन भी टाइम पे कंप्लीट हो जाए एंड, uh, एक मजा भी आएगा अपने को, ज्यादा टाइम स्पैन होगा तो ज्यादा चीजें भी अपन लोग सॉल्व कर पाएँगे। ओके चलो डन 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 करते हैं फिर। Sir I want Telegram link, तुम लोगों को जो भी चाहिए मुझे व्हाट्सएप कर दो ना, मैं सब चीज भेज दूँगा तुम लोगों को। भाई तुम लोग के पास मेरा व्हाट्सएप नंबर तो है ही ना बेटा, जो भी चाहिए। वैसे भी तुम लोग ये चीज के लिए व्हाट्सएप करोगे ना, तब मुझे साथ में और भी चीज जो चाहिए वो मेरे को ऐड करवा देना, मैं दे दूँगा, ठीक है। हाँ सब, सब मिलेगा, पहले टेलीग्राम पे आ जाओ, फिर ग्रुप भी बना लूँगा एंड एवरीथिंग, ठीक है। चलो okay, time for me to say hasta la vista guys, keep smiling. मिलते हैं कल same time same place 5 PM sharp. Bye bye. और ये नोट्स जो मैं लिख रहा हूं ना, इसका तुम लोग को गूगल ड्राइव मिल जाएगा, तो गूगल ड्राइव से तुम लोग वो नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। चलो डन।